नमस्कार दोस्तो मैं आणि शौनँद दोस्तोह आज मैं बताने बाला हूँ कि अगर कोई आपको मैसेज ह्विजज के Itadis message was deleted फिर उस Fluid perence को कैसे देखना है वो मैं आज मैं बताने बाला हूँ तो देख तरे हेई वीडियो दोस्तो वैसे तो जब भी कोई message भेजता है और वो delete कर देता है फिर भी वो notification में रहता है लेकिन कभी-कभी क्या होता है दो तीन-चार message एक साथ आते हैं तो इदर लिखा आता है WhatsApp में जिस वो message नहीं आता लेकिन अगर एक भेज आता है तो notification में आता है जब नहीं आता उस टाइम के लिए हमें क्या करना चाहिए देखिए इधर देखिए यह लिखा रेकिस में देखिए उसके लिए एक एक आप जिसका आप किसमाल कर सकते है यह हमने प्ले स्टोर खोल लिया है उस आप का नाम है notification history यह देखिए मैं पहले भी सरच किया हुआ था यह देखिए कुछ इस टाइप का एप है और वो message के message box के आइकन के तरह इसका कुछ आइकन है यह इसका 1 million downloads है जो बहुत अच्छा आप है यह मैं कुछ screenshot सिखा जेता हूँ यह देखिए कुछ भी notification आएगा कुछ भी आएगा तो वह आपको इसमें स्टोर हो चाएगा और आप अगर डिलेट भी हो जाए message तो भी आप खोल कर देख सकते कि किसने क्या message भी आता तो दोस्तो मैं आशा कहूँँ कि आपको मेरे video पसंद आ अगर आपको मेरे video पसंद आते हैं इस video को like करे, subscribe करे और इस video को share करना मत भूलेगा तो तक के लिए जय हिंद बंदे मातरम